राजधानी दिल्ली के बादली विधानसभा में नेशन फर्स्ट फाउंडेशन के तत्वाधान में चौधरी न्यादर सिंह यादव मेमोरियल ग्रामीण खेलकूद प्रतियोगिता का आयोजन किया जा रहा था, जिसका रविवार को समापन किया गया। इन प्रतियोगिता में क्रिकेट, कबड्डी, फुटबॉल, बॉडी बिल्डिंग जैसे कई खेलों में प्रतियोगियों ने हिस्सा लिया और अपनी प्रतिभा का हुनर दिखाया। इस प्रतियोगिता में बड़ी संख्या में प्रतिभागियों ने हिस्सा लिया, जिसके बाद क्रिकेट का फाइनल, फुटबॉल का फाइनल और कबड्डी के खेल हुए और सभी टीमों के खेलों के विजेता खिलाड़ियों को सम्मानित किया जाएगा। साथ ही साथ बॉडी बिल्डिंग और ट्रक पुलिंग भी की जाएगी। इन सभी खेलों के विजेता खिलाड़ियों को नेशन फर्स्ट फाउंडेशन के संस्थापक देवेंद्र यादव द्वारा सम्मानित किया जाएगा। आपको बता दें कि प्रतियोगिता बीते 2 अक्टूबर को शुरू हुई थी, जिसमें प्रतियोगिता की शुरुआत में मशाल रिले समय पर समयपुर चौकी से निकाली गई, जो कि माता सुखदेवी स्कूल तक लाई गई। उसके बाद अन्य खेलों का शुभारंभ हुआ था। 2 अक्टूबर से 16 तारीख तक चलने वाले इस खेल प्रतियोगिता में क्रिकेट, फुटबॉल, बॉडी बिल्डिंग, कबड्डी जैसे कई खेलों को शामिल किया गया, जिसमें खास तौर पर दिल्ली देहात से जुड़े खिलाड़ियों ने अपनी प्रतिभा दिखाई और यह भी सुनिश्चित कराया कि ग्रामीण इलाकों में भी प्रतिभा की कमी बिल्कुल नहीं है। उल्लेखनीय है कि चौधरी न्यादर सिंह यादव मेमोरियल ग्रामीण खेलकूद प्रतियोगिता का उद्देश्य दिल्ली देहात में छुपे हुए हुनर को बाहर लाना और उसे देश के साथ साथ विश्व स्तर तक पहुंचाना है, जिसके लिए ऐसी प्रतियोगिता का आयोजन किया जा रहा है। साथ ही साथ जो बच्चे हुनरवान हैं और उनमें प्रतिभा है, लेकिन वे किसी आर्थिक कमी या फिर खेलकूद की सामग्री की कमी के कारण आगे नहीं बढ़ पा रहे हैं, उन्हें ट्रेनिंग दे, देने से लेकर जरूरी सामग्री तक देने का काम संस्था द्वारा किया जा रहा है।
खुशी हुई पिछले दो अक्टूबर से ग्रामीण क्षेत्र के बहुत प्रतिभावान बच्चे, चाहे वो क्रिकेट में थे, चाहे फुटबॉल में थे, कबड्डी में थे, क्रॉस कंट्री आज सुबह शुरू हुई, हज़ारों की तादाद में बच्चों ने पार्टिसिपेट किया और मुझे खुशी है कि बहुत छोटे छोटे बच्चों ने साढ़े सात किलोमीटर की इस क्रॉस कंट्री को ना सिर्फ कंप्लीट किया बल्कि कम्पीट करते हुए अपना स्थान भी उन्होंने बनाया है। मेरी शुभकामनाएं इन छोटे बच्चों के साथ हैं और कहीं ना कहीं मैं समझता हूं कि जिस मकसद के साथ हमने ये चौधरी न्यादर सिंह यादव ग्रामीण खेलकूद प्रतियोगिता की है, उसका जो मकसद था कि छोटे बच्चे जिनमें प्रतिभा है वो आगे आएँ, वो बच्चों को प्लेटफॉर्म मिले जिनको और कहीं प्लेटफॉर्म नहीं मिलता। मैं समझता हूँ कहीं ना कहीं हम उसमें अपने आप को सफल महसूस करते हैं। मुझे बहुत खुशी है और मैं शुभकामनाएं देता हूँ मेरी पूरी टीम का, जिन्होंने अथक प्रयासों से इस पूरे आयोजन को सफल बनाने में अपना योगदान दिया।
सर फर्स्ट प्लेस.
हम्म, बताइए पूरा बताइए।
सर मैं जवाहरलाल नेहरू स्टेडियम में प्रैक्टिस करता हूँ विपिन कोच साहब है मेरे। मेरा नाम मेरे कोच का नाम विपिन है और मैं टेन किलोमीटर रनर हूँ। नेशनल मेडलिस्ट हूँ सेकंड
आज आपने कितने किलोमीटर तक की रनिंग करी थी?
सेवन पॉइंट टू किलोमीटर.
फर्स्ट।
अभी डेढ़ साल हुआ है और आज हमने 7.2 किलोमीटर की है।
गर्ल्स में आप फर्स्ट पोजीशन।
हाँ जी सर। सर मैं उनसे यही कहूँगी कि ऐसे हार नहीं माननी चाहिए क्योंकि हार जीत तो लगी रहती है और अपनी प्रैक्टिस पे ऐसे आगे फोकस करो, क्या पता आगे हमारी जगह वो हो।
गौरतलब है कि हर साल इसी तरीके से संस्था द्वारा ग्रामीण खेलकूद प्रतियोगिता का आयोजन किया जाता है। आने वाले सालों में इसे और बेहतर आयोजन करने का विजन लेकर इस प्रतियोगिता का रविवार को समापन किया गया। बहरहाल इस तरह की प्रतियोगिता छिपी हुई प्रतिभा को एक बेहतर अवसर प्रदान करने के लिए कारगर साबित होती है। लिहाजा जरूरी है कि इस तरह के कार्यक्रम लगातार आगे भी आयोजित किए जाते रहें ताकि छिपी हुई प्रतिभा को सामने लाने का प्रयास किया जा सके और तमाम प्रतियोगी अपने हुनर का जलवा दिखा सके। दिल्ली से अपने सहयोगी दीपक ठाकुर के साथ अजीत कुमार की रिपोर्ट, HAMWATAN TV.